तीसरे महीने के बाद जितनी भी सोनोग्राफी होती है वह सभी पेट से होती है, शरीर से कोई भी सोनोग्राफी नहीं होती। चौथे महीने से फिर डॉक्टर आपको एडवाइस देने लगते हैं कि जब आपको आज हम बात करेंगे pregnancy के चौथे मंथ के बारे में, यानी कि आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर ख़त्म हो चुका है और आपने सेकंड ट्राइमेस्टर की दहलीज पर पैर रख दिया है और यदि हफ्तों में गिना जाए तो आपकी pregnancy 40 वीक की है। सो फ्रेंड्स, हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। अब आपका थोड़ा-थोड़ा पेट दिखाई देने लगेगा, लेकिन यदि आप पहली बार कंसीव कर रही हैं या आप पतली हैं तो फिर हो सकता है कि इस टाइम भी आपको आपका पेट निकला हुआ दिखाई नहीं देगा, क्योंकि यूट्रस आपका जो बच्चादानी होती है वह इसी टाइम पेल्विक बोन से बाहर निकलती है। बारहवें हफ्ते के बाद से आपका यूट्रस पेट में आने लगता है, फिर आपके पेट का आकार बढ़ना शुरू हो जाता है, जिसे देखकर फिर आप हैप्पी हो जाएंगी कि अब आपका पेट बढ़ने लगा है। इसके अलावा एक और अच्छी बात होगी कि आपका जो यूरिन ब्लैडर था उस पर प्रेशर पड़ना कम हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको पहली तिमाही में जो बार-बार यूरिन आती थी और कई बार आपको पॉटी जाना पड़ता था, तो यह समस्या आपकी ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ कुछ और प्रॉब्लम आपकी ख़त्म हो जाएंगी, क्योंकि हार्मोन्स बनना कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको मॉर्निंग सिकनेस और वॉमिटिंग की जो सेंसेशन है वह भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन आपको कॉन्स्टिपेशन की शिकायत और भी ज़्यादा हो सकती है, क्योंकि जैसे जैसे आपकी गर्भावस्था का समय बढ़ता है तो फिर आपकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन भी बढ़ने लगता है। प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन की वजह से क्या होता है कि आप जो सांस लेती हैं वह इस समय आपको जल्दी जल्दी लेनी पड़ेगी। कुछ महिलाओं के साथ तो ऐसा भी होता है कि वह बात करने में भी हाँफ जाती हैं, थोड़ा भी काम करती हैं तो उन्हें बहुत जल्दी जल्दी सांस लेनी पड़ती है और कभी-कभी सांस भी फूलने लगती है। पर एक बात का आपको ध्यान रखना है कि यदि आपका बीपी नॉर्मल है, आपका वेट सही चल रहा है, बहुत ज़्यादा पैरों में सूजन नहीं हो रही है, आपके लंग्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको हार्ट प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर सांस फूलना एक नॉर्मल बात है। और फोर्थ मंथ में आपको कॉन्स्टिपेशन का सामना सबसे ज़्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि आपकी जो आंतें हैं, पेट की जो मसल्स हैं, वह इतना काम नहीं कर पाती, क्योंकि उन पर दबाव पड़ता है। लेकिन यदि आपको हार्ट की, लंग्स की या फिर कोई भी समस्या है तो फिर आप तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें और तुरंत उस प्रॉब्लम को दूर करने की कोशिश करना है। चलिए तो अब हम बात करते हैं कि चौथे महीने में बच्चे में क्या-क्या परिवर्तन आता है। देखिए, बारहवें हफ्ते में बच्चे का प्राइवेट पार्ट पूरी तरह से डेवलप हो जाता है। उसे देखकर यह पहचाना जा सकता है कि यह लड़का है या फिर लड़की। डॉक्टर आपको नहीं बताते कि यह लड़का है या फिर बेबी गर्ल है, लेकिन सोलहवें हफ्ते तक बच्चे का प्राइवेट पार्ट और भी ज़्यादा क्लियर दिखाई देने लगता है।
बच्चे की पलकें पूरी तरह से बन जाती हैं, आईब्रो बन जाती हैं, आई लैसेस बन जाती हैं, बच्चे के हाथ पैर और भी ज़्यादा बड़े हो जाते हैं और बच्चे की लंबाई ढाई इंच से चार इंच के बीच में होती है। इसके अलावा इस समय आपके शिशु की ग्रोथ सही तरीके से हो रही है या नहीं, जिसके लिए डॉक्टर बच्चे की सर की नाप लेते हैं, उसके पेट की नाप लेते हैं, पैर की जो मोटी वाली हड्डी होती है उसकी नाप लेते हैं, आपको बताते हैं कि आपका बच्चा अपनी एज के अकॉर्डिंग सही ग्रोथ कर रहा है या नहीं। तीसरे महीने के बाद जितनी भी सोनोग्राफी होती है वह सभी पेट से होती है, शरीर से कोई भी सोनोग्राफी नहीं होती। चौथे महीने से फिर डॉक्टर आपको एडवाइस देने लगते हैं कि जब आपको जो pregnancy में एक्सरसाइज की जाती है वह करनी चाहिए, क्योंकि शुरुआत के तीन महीने बहुत ही रिस्की होते हैं और चौथे महीने तक खतरा वाला टाइम निकल चुका होता है। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ, और मुझे पूरा यकीन है कि आपको मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you.